नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज एक बार फिर से आपके अपने चैनल Learning Empire पर मेरे यानी अनु के साथ। और आज हम लोग बात करेंगे FRICTIONAL VS STRUCTURAL UNEMPLOYMENT की। आप सभी को पता है दोस्तों कि भारत की इकोनॉमी या किसी भी देश की इकोनॉमी आजकल का बहुत बड़ा टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है। बहुत सारे लोग जो है पूरी दुनिया में अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे और इसी वजह से ये जो टॉपिक है इसको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको पता है कि करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये जो टॉपिक है ये करंट अफेयर्स का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इसको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं किया जा सकता है। So without any further delay let's start. और आज हम लोग बात करेंगे FRICTIONAL UNEMPLOYMENT की। तो ये क्या होता है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये एक टिपिकली टेम्परेरी फिनोमिना होता है, इसको अस्थायी Unemployment भी बोला जाता है। तो यानी कि ऐसी बेरोजगारी जो स्थायी नहीं है तो उसको अस्थायी Unemployment यानी FRICTIONAL UNEMPLOYMENT बोला जाता है। ये कब आती है? ये तब आती है जब नए-नए लोग जॉब की तलाश में जाते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति पढ़ लिख के अब नया-नया जॉब की तलाश में जाने की कोशिश कर रहा है तो उस व्यक्ति को बोलेंगे कि वो अस्थायी बेरोजगार है, यानी कि फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयड है। इस तरीके की Unemployment का यानी इस तरीके की बेरोजगारी का किसी भी देश की इकोनॉमी के साथ कोई लेना देना नहीं होता है। यानी कि ये जो बेरोजगारी है हमारे देश के या किसी भी देश के अर्थशास्त्रियों को बिल्कुल प्रभावित नहीं करती है और इसका Unemployment रेट से यानी बेरोजगारी रेट से कोई लेना देना नहीं होता है। ये था दोस्तों FRICTIONAL UNEMPLOYMENT यानी अस्थायी बेरोजगारी। अब बात करते हैं अगर STRUCTURAL UNEMPLOYMENT की, तो ये एक इस प्रकार की बेरोजगारी है जो या तो 10 साल या 10 से ज़्यादा सालों तक रह सकती है और इस प्रकार की बेरोजगारी बहुत ज़्यादा कंसर्न दिखाती है हमारे इकोनॉमिस्ट के लिए, यानी कि हमारे जो अर्थशास्त्री हैं बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं जब स्ट्रक्चरल इकोनॉमी किसी भी देश को, STRUCTURAL UNEMPLOYMENT किसी भी देश को प्रभावित करती है। इसमें क्या होता है कि जब इकोनॉमी में डायरेक्ट शिफ्ट आता है तो उसकी वजह से STRUCTURAL UNEMPLOYMENT बढ़ती है। यानी कि मान लीजिए अभी इकोनॉमी बहुत अच्छा कर रही है, जीडीपी बहुत हाई है, लेकिन अचानक से कुछ ऐसा होता है कि जीडीपी अचानक गिरने लगती है, तो जब ग्रोथ रेट गिरने लगेगी तो इसका मतलब इनकम कम होने लगेगी, जब इनकम कम होने लगेगी तो सैलरीज देने के लिए पैसे नहीं आएंगे। इसका मतलब ये है कि कंपनी जो है अपने यहाँ पे वर्कफोर्स कम करेगी। इसका एक और रीज़न हो सकता है कि इसमें जब टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट हो जाता है या फिर इंडस्ट्री में डिक्लाइन होने लग जाता है तो इस वजह से भी STRUCTURAL UNEMPLOYMENT आती है। ये पढ़ा दोस्तों हमने बहुत मोटे-मोटे शब्दों में कि फ्रिक्शनल और STRUCTURAL UNEMPLOYMENT होता क्या है। अब इसको बिल्कुल बारीकी से समझते हैं। फ्रिक्शनल यानी अस्थायी Unemployment एक इस प्रकार की Unemployment होती है जिसको नेचुरल Unemployment भी बोला जाता है, क्योंकि ये ऐसे फैक्टर्स से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं होते जो किसी भी इकोनॉमी को अंडर परफॉर्म कराने का रीज़न होते हैं। यानी इकोनॉमी में गिरावट के लिए FRICTIONAL UNEMPLOYMENT बिल्कुल भी रीज़न नहीं है।
ये क्या है, ये कब आती है? जब नए नए वर्कर्स जो हैं जॉब की तलाश में निकलते हैं, एक तो ये तब आती है। दूसरा ये कब आती है? जब लोग जो है अपनी पुरानी जॉब छोड़कर नई जॉब की तलाश में जाते हैं, तो उसी दौरान आती है फ्रिक्शनल Unemployment. ये अस्थायी क्यों होती है? मान लीजिए कि मैं हूँ, मैं अपनी पुरानी जॉब छोड़ के नई जॉब की तलाश में जा रही हूँ, तो इस दोनों के बीच में जो गैप है, जो टाइम गैप आएगा वो है अस्थायी। मुझे पता है कि इसके बाद मुझे जल्दी ही दूसरी जॉब भी मिल जाएगी, तो इसलिए इसको बोला जाता है फ्रिक्शनल Unemployment. तो इस दोनों के दौरान, इन दोनों जॉब के दौरान जो जो खाली समय मेरे पास होगा उसको बोला जाएगा फ्रिक्शनल Unemployment. <clears throat> तो इसका मतलब ये क्या है कि इससे हम ये कह सकते हैं कि फ्रिक्शनल Unemployment ये हमेशा ही इकोनॉमी में प्रेजेंट रहती है, क्योंकि कुछ लोग हमेशा ही नई जॉब की तलाश में रहते हैं। या तो लोग अपने लिए पहली जॉब ढूंढते हैं और या फिर वो पुरानी जॉब छोड़कर नई जॉब में जाते हैं। एक और बात मैं आपको बताना चाहती हूँ दोस्तों कि जब मान लीजिए मैंने अपनी पुरानी जॉब छोड़ी और मुझे नई जॉब जो ऑफर हो रही है, मुझे ये जॉब नहीं पसंद, मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इससे बेटर एक जॉब मिलेगी, तो उस हिसाब से अगर मैंने इस जॉब को छोड़ दिया तो ये मेरी फ्रिक्शनल Unemployment में आ जाएगा। तो इस वजह से क्या होता है कि जब लोग अपनी मर्जी से जॉब छोड़ते हैं, विलिंगली कोई ऑफर अगर उनको आ रहा है उसको एक्सेप्ट नहीं करते, तो मतलब ये फ्रिक्शनल Unemployment है। वो व्यक्ति अपने लिए एक बेहतर जॉब ढूंढ रहा है, इसलिए वो कम पे वाली सैलरी वाली जॉब नहीं करना चाहता। अगर और इसके बारे में हम बात करें तो फ्रिक्शनल Unemployment दोस्तों ये वॉलंटरी होती है और ये टेम्परेरी ट्रांजिशन, यानी जॉब में टेम्परेरीली अगर हम एक जॉब से दूसरी जॉब में स्विच करते हैं तो उसके बीच में जो छोटा सा टाइम गैप आता है उसको बोला जाता है फ्रिक्शनल Unemployment. ठीक है, फर्दर अगर हम बात करें तो जब नए लोग एंटर करते हैं वर्कफोर्स में, यानी कि अभी कोई व्यक्ति स्टूडेंट था और अब वो जॉब ढूँढने लग गया है और उसको पहली जॉब भी नहीं मिली है, तो उस दौरान ये जो समय आएगा उसको बोला जाता है फ्रिक्शनल Unemployment. अगेन, जब कोई व्यक्ति किसी नई सिटी में या किसी दूसरी सिटी में जॉब ढूंढता है अपनी पुरानी जॉब को छोड़कर, तभी भी इसको बोला जाता है कि ये फ्रिक्शनल Unemployment है। फ्रिक्शनल Unemployment पे दोस्तों एक चीज़ मेजरली काम करती है कि आप अपनी मर्जी से जॉब छोड़ते हैं, ठीक है, और जो जॉब आपको ऑफर हो रही है वो आप अपनी मर्जी से नहीं एक्सेप्ट करते। तो वही है कि जब लोग रिजेक्ट कर देते हैं किसी जॉब को किसी भी रीज़न की वजह से, तो यानी कि फ्रिक्शनल Unemployment है। एक और अगर मैं बात करूं तो एम्प्लॉयर्स भी फ्रिक्शनल Unemployment का रीज़न बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि employers may feel as though there are not enough qualified candidates for certain positions and thus not try to fill them. यानी कि कैंडिडेट्स होते हैं पोजीशंस भी होती हैं, वैकेंसीज होती है, कैंडिडेट्स होती हैं, लेकिन जिस तरीके की कैंडिडेट्स उनको चाहिए वो जब उनको नहीं मिलते तो एम्प्लॉयर्स अपनी मर्जी से वो कैंडिडेट्स छोड़ देते हैं, तो यानी कि ये भी फ्रिक्शनल Unemployment का ही हिस्सा आता है। फॉर एग्जाम्पल आप ये भी कर सकते हैं कि व्यक्ति ने ही कोई जॉब छोड़ दी तो यानी कि वो फ्रिक्शनल Unemployment आ गया। एम्प्लॉयर आपको जॉब ऑफर कर रहा है लेकिन आपको वो जॉब नहीं चाहिए, तो यानी कि फ्रिक्शनल Unemployment है ये। अब इसके बारे में अगर हम बात करें तो इकोनॉमिस्ट यानी हमारे जो अर्थशास्त्री हैं इस तरीके की जॉब को लेकर, इस तरीके की बेरोजगारी को लेकर अनसर्टेन रहते हैं। तो इसका क्या रीज़न है? इसका रीज़न ये है दोस्तों कि ये जो फ्रिक्शनल Unemployment है, ये जो बेरोजगारी है अस्थायी रूप से, ये तो होके रहेगी, आप इसको रोक नहीं सकते, there is no way to stop it, ठीक है। दूसरी बात यह है कि ये डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है किसी भी इकोनॉमी से। जो व्यक्ति अभी तक जॉब में आया ही नहीं है तो वो व्यक्ति किस तरीके से किसी देश की इकोनॉमी को प्रभावित कर सकता है, तो इसलिए कहा जाता है कि it is not directly related to economy. दूसरी बात अगर आप कह सकते हैं कि व्यक्ति ने जॉब छोड़ी, दूस-, एक जॉब अपनी मर्जी से छोड़ी, दूसरी जॉब उसको अब वो भी उसने मर्जी से छोड़ी, तो यानी कि दोस्तों अब अगर वो इस जॉब को नहीं करना चाहता तो आप खुद ही समझिए ना कि वो किसी अच्छी जॉब को करना चाहता है, वो बेहतर जॉब की तलाश में है, इस वजह से वो ये कम पेमेंट वाली जॉब नहीं कर रहा है। तो ये किस तरीके से हमारी इकोनॉमी को प्रभावित करेगा? नहीं करेगा। जबकि अगर उसको बेटर पेमेंट वाली जॉब मिल जाएगी तो वो ज़्यादा टैक्स भरने के काबिल होगा और इस वजह से उसकी ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी, लाइफ लाइफस्टाइल अच्छी हो जाएगी। और यदि उसकी लाइफस्टाइल अच्छी हुई तो पूरी कंट्री में सोसाइटी की लाइफस्टाइल भी इस तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकता है कि वो अच्छी हो जाएगी। It does not put a strain on government resources such as, such as social assistance and unemployment benefits. अब आप सुनते होंगे दोस्तों कि बेरोजगारी भत्ता मिलता है, तो बेरोजगारी भत्ता उन लोगों को नहीं मिलता जो फ्रिक्शनल Unemployment होती है, यानी कि अस्थायी रूप से जो Unemployment रहते हैं या बेरोजगार रहते हैं या ऐसे लोग जो अपनी मर्जी से रोजगार नहीं करते, उन लोगों को बेरोजगारी भत्ता नहीं मिलता। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि ये गवर्नमेंट के रिसोर्सेज पे किसी तरीके का कोई दबाव नहीं डालती है। फ्रिक्शनल Unemployment एक पॉजिटिव साइन है किसी भी इकोनॉमी के लिए, ये एक बहुत गुड साइन है, एक पॉजिटिव साइन है। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको बताया कि व्यक्ति ने एक जॉब छोड़ दी, उसको नहीं करनी, उसको जो जॉब ऑफर हो रही है उसको वो भी नहीं करनी, बल्कि वो किसी बेहतर ऑप्शन की तलाश में है। तो यानी कि ये दिखाता है कि people are looking for higher paying better quality jobs. तो जब बेटर क्वालिटी जॉब उनको मिलेगी तो उनकी लाइफस्टाइल अच्छी होगी। इस तरीके से हम ये देख से, देख सकते हैं कि सोसाइटी की लाइफस्टाइल अच्छी हो जाएगी, सोसाइटी की लाइफस्टाइल अच्छी हो जाएगी तो कंट्री की लाइफस्टाइल ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी, यानी कंट्री की जो इकोनॉमी है वो अपने आप ही सुधर जाएगी। इकोनॉमिस्ट जो हैं जब अगर एम्प्लॉयमेंट रेट काउंट करते हैं तो उसमें फ्रिक्शनल Unemployment को वो काउंट नहीं करते हैं।
तो इसका एक ही रीज़न है, क्योंकि लोग अपनी मर्जी से जॉब नहीं कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि उनके लिए जॉब नहीं है, नहीं, वो अपनी मर्जी से जॉब नहीं कर रहे हैं। तो इसलिए जब Unemployment रेट को निकाला जाता है तो उस सिचुएशन में FRICTIONAL UNEMPLOYMENT को काउंट नहीं किया जाता है। अब अगर हम बात करें दोस्तों STRUCTURAL UNEMPLOYMENT की, तो STRUCTURAL UNEMPLOYMENT इस प्रकार की जो Unemployment होती है दोस्तों, ये डायरेक्टली किसी भी इकोनॉमी को प्रभावित करती है। ये एक इनवॉलेंटरी Unemployment है, यानी कि ऐसी बेरोजगारी जो लोग नहीं चाहते। यदि किसी व्यक्ति से उसकी इच्छा के विपरीत जॉब ले ली जाए तो यानी कि अब ये STRUCTURAL UNEMPLOYMENT आ गई है। इसको स्किल गैप भी बोला जाता है। तो क्यों बोला जाता है? हाँ, इसको स्किल गैप इसलिए बोला जाता है दोस्तों कि यदि कोई व्यक्ति को हायर स्किल ज़रूरी है, किसी जॉब के लिए ज़्यादा स्किल की ज़रूरत है, लेकिन व्यक्ति के पास उस लेवल की स्किल नहीं है तो उस व्यक्ति को जॉब नहीं मिलेगी। हालाँकि वो व्यक्ति जॉब करने, करने की विलिंग है, उसको ज़रूरत है उस जॉब की, वो करना चाहता है, लेकिन फिर भी उसको जॉब नहीं मिल रही है, तो यानी कि अब क्या आ गया है, अब आ गई है STRUCTURAL UNEMPLOYMENT। इसमें क्या होता है दोस्तों, अभी मैंने बताया कि स्किल गैप भी इसको बोला जाता है। इसमें क्या होता है कि ये एक लॉन्ग टर्म Unemployment होती है और ये जब इकोनॉमी शिफ्ट होती है तो उस वजह से आती है। अगेन अगर जीडीपी आपकी बढ़ रही है तो कंपनीज के पास पैसा आएगा, जब कंपनी के पास पैसा आएगा तो वो ज़्यादा वर्कफोर्स को, अ, एम्प्लॉय, एम्प्लॉयमेंट देगी। दूसरी तरफ अगर जीडीपी घट रही है, यानी कंपनी के पास पैसा नहीं है, कंपनी इस सिचुएशन में नहीं है कि वो सैलरी दे सके, तो वो क्या करेगी, वर्कफोर्स को निकालना शुरू कर देगी। जब वर्कफोर्स को निकालना शुरू कर देगी तो यानी कि अब क्या आ गया, इकोनॉमी में शिफ्ट आ गया है और इस वजह से अब ये STRUCTURAL UNEMPLOYMENT का हिस्सा बन गया है। ये कब ओकर होता है? ये तब ऊपर ओकर होता है जब जॉब तो आपके पास ओवर सप्लाई होती है, आपके पास जॉब्स की कोई कमी नहीं होती है, लेकिन क्वालिफाइड पीपल नहीं होते हैं। तो इसमें क्या होता है कि STRUCTURAL UNEMPLOYMENT जब होती है जब जॉब आपके पास बहुत सारी होती है, जो लोग उसको करना चाहते हैं वो भी आपके पास बहुत सारे होते हैं, लेकिन लोगों के पास स्किल नहीं होती है, तब ये प्रॉब्लम आती है कि STRUCTURAL UNEMPLOYMENT आती है। तो इसीलिए इसको बोला जाता है स्किल गैप, कि विलिंग तो है जॉब, हमारे पास जॉब भी है, लेकिन लोगों के पास स्किल नहीं है, तो हम उनको जॉब कैसे दे सकते हैं। It often brought about the technological, technological changes that makes the job skills of many workers obsolete. मान लीजिए कि अब टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है, तो अगर टेक्नोलॉजी चेंज हो गई है तो वर्कर्स को अगर उस टेक्नोलॉजी की नॉलेज नहीं है, या जो, अ, कैंडिडेट आ रहा है उसको उस टेक्नोलॉजी की जॉब, अ, नॉलेज नहीं है, तो यानी कि अब उसको वो जॉब नहीं मिलेगी। तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि स्ट्रक्चरल एम्प्लॉयमेंट तब भी आती है जब टेक्नोलॉजी में चेंज आता है। तो टेक्नोलॉजी बदलती है, अगर उसकी जानकारी लोगों को नहीं है तो उसको वो जॉब नहीं मिलेगी। It is direct result of the economic cycle, so economists take it very seriously. यदि स्ट्रक्चरल Unemployment आता है तो यानी कि इकोनॉमी आपकी डिक्लाइन जा रही है, यानी बहुत बुरी कंडीशन में जा रही है। जब इकोनॉमी गिरने लगती है तो इसका मतलब अर्थशास्त्रियों के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। ना सिर्फ अर्थशास्त्रियों बल्कि किसी देश के लिए भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन ये आ जाती है। तो हम ये देख रहे हैं कि स्ट्रक्चरल Unemployment जो है डायरेक्टली किसी देश को प्रभावित कर रही है। अगर इस तरह की बेरोजगारी का समय से निपटान नहीं किया गया तो ये 10 साल या डिकेड्स तक भी, यानी 10 साल से ज़्यादा समय तक भी रह सकती है और ये किसी भी देश का Unemployment रेट बढ़ा सकती है। अगर हम इसके कॉजेज़ की बात करें तो क्यों होती है ये स्ट्रक्चरल Unemployment, तो पहला तो ये है कि स्किल मिसमैच हो जाती है। जिस तरीके की स्किल वर्कर्स के पास है और जिस तरीके की स्किल एम्प्लॉयर्स डिमांड कर रहे हैं, उन दोनों में अगर गैप है तो आपको जॉब नहीं मिलेगी। तो इसलिए बोला जाता है कि यदि मिसमैच इन द स्किल आ गया है तो फिर स्ट्रक्चरल Unemployment आ गया है। और अगर बेरोजगारी भत्ता मिलता है तो वो इस तरीके की बेरोजगारी में मिलता है। जब प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, दूसरा रीज़न ये है कि जब प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाती है, मान लीजिए एक मशीन आई है, एक रोबोट आया है, एक रोबोट 10 लोगों का काम कर सकता है, तो यानी कि उस एक रोबोट ने उन 10 लोगों को रिप्लेस कर दिया। अब वो 10 लोग जो हैं जॉब करना भी चाहते हैं, उनके पास स्किल भी है, लेकिन उनको जॉब नहीं मिल रही, तो ये रीज़न बनता है स्ट्रक्चरल Unemployment का। तो फ्रिक्शनल Unemployment में हमने क्या देखा कि वर्कर अपनी मर्जी से जॉब नहीं कर रहे हैं, जबकि स्ट्रक्चरल Unemployment में उनको जॉब मिल नहीं रही है, ठीक है। अब तीसरा रीज़न ये भी आ सकता है कि पॉलिटिकल चेंजेस अगर किसी कंट्री में आ जाए, जैसे मान लीजिए कि सोवियत यूनियन जब कोलैप्स हुआ था तो उसके बाद बहुत सारे देश बने थे, तो इस वजह से क्या हुआ कि स्ट्रक्चरल Unemployment उस जगह पे, उस एरिया में बहुत लंबे समय तक आ गई थी। जियोग्राफिकल रीजंस की अगर मैं बात करूँ तो कई बार ये डिस्क्रिमिनेशन भी करता है। आपको सिर्फ इस बेसिस पे जॉब नहीं मिलती है कि आप उस पर्टिकुलर एरिया से बिलोंग करते हैं। तो अगर एक एरिया को ध्यान में रख के आपको जॉब से निकाल दिया जाता है या आपको जॉब नहीं दी जाती है, तो यानी कि स्ट्रक्चरल Unemployment आपके पास है, यानी आपको प्रभावित कर रही है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि it is also result from discrimination, तो यानी भेदभाव के कारण भी स्ट्रक्चरल Unemployment आ सकती है। मतलब जॉब भी है, विलिंग भी है, व्यक्ति चाहता है जॉब करना, उसके पास स्किल भी है, लेकिन उसका रेजिडेंशियल एरिया ऐसा है जो एम्प्लॉयर को पसंद नहीं है, तो वो आपको जॉब नहीं देगा। तो यानी कि भेदभाव के आधार पे भी हम ये कह सकते हैं कि स्ट्रक्चरल Unemployment बढ़ती है। फर्दर अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है कि मोर एग्जाम्पल्स अगर हम देखें STRUCTURAL UNEMPLOYMENT के, तो ये इंडस्ट्री में डिक्लाइन की वजह से भी हो सकती है। अगर हम मेजर एग्जाम्पल्स की बात करें तो फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए इंडस्ट्री का प्रोडक्शन अचानक से गिर जाता है। अब अगर प्रोडक्शन गिर गया है तो इंडस्ट्री की कमाई नहीं होगी, अगर उसकी कमाई नहीं होगी तो उसके पास पैसे नहीं आएंगे सैलरी देने के लिए, जिस वजह से क्या होता हो सकता है कि रिड्यूस इन वर्कफोर्स। तो इसका एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर मान लीजिए क्रूड ऑयल इंडस्ट्री है उसमें डिक्लाइन हो जाता है, तो अगर क्रूड ऑयल की प्राइस में डिक्लाइन होगा तो इंडस्ट्री में ऑटोमेटिकली डिक्लाइन आएगा। इस वजह से क्या होता है कि इंडस्ट्री को लॉस होना शुरू हो जाता है। जब इंडस्ट्री लॉस में जाती है तो फिर वो अपने लॉस को ओवरकम करने के लिए अपनी वर्कफोर्स को कम करना शुरू कर देती है। इससे भी STRUCTURAL UNEMPLOYMENT आता है। कुछ इसी तरीके की सिचुएशन किसी भी पेंडेमिक के दौरान आती है और वही सिचुएशन अब कोरोना वायरस के दौरान भी देखने को मिल रही है। तो आई होप दोस्तों आपको आज का हमारा सेशन समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। अगर हाँ तो do like, share and subscribe to our channel, channel and press the bell icon for more updates. Stay home, stay safe, God bless you all. जय हिंद।